भारत विविदता का दर्बन एकता की मूरत और लोकतंत्र की जननी यहां गणतंत्रिक व्वस्थाओं के उदाहरन है वेदों में वैशाली की गण परिशत के उत्कोचों में आचार्य चानक्य के अर्धशास्त्र में उत्तरा मेरूर के शिला लेखों में वर्णत चोल सामराजी की पंचायत विवस्था में उनकी गणम और वार्यम विवस्था में भगवान पस्वेश्वर की अनुभव मन्टपम की धारणा में गन, सभा, गनपती, समिती लोकपाल जैसे शब्द भारत में हजारों साल से अस्तित्व रखते हैं स्वरूप बदलता रहा संसकार नहीं बदलते समय के साथ भारत बना विश्व का सबसे विशाल लोकतन जिसका साक्षी बना हमारा संसद्भवन करीब एक शताब्दी पहले 1927 में आपनिवेशिक हितों के लिए ये काउंसल हाउस बना देश आजाद हुआ ये भारत की संसद्भवन यहीं पर हमारा सम्विधान रचा कया आज यहीं से लोकसभा के 545 और राज्यसभा के 245 सदस से भारत के नागरिकों का प्रतनिधित्व करते हैं विचार विमर्ष की तंदरुस्त प्रक्रिया से देश को दिशा दिखाती है ये गोल आकार संसद्ध इतिहास की कई अभूत पूर्व उपलब्धियों का साक्षी संसद्भवन समय के साथ यहां परियाप्त जगह और सुविधाओं का अभाव होने लगा था आधुनिक तक्नीक का क्रियानवयन चुनोती पूर्ण हो रहा था ऐसे में विगत कई दशकों से कई सरकारों ने नए भवन की आवशक्ता को महसूस किया पर इसे साकार करने का साहस किया गया माननिय प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के नेत्रितों में और 10 दिसंबर 2020 को संसद के नव निर्मित भवन की आधारशिला रखी गई थाई वर्ष से भी कम समय में 65,000 वर्ग मीटर में फ्यले इस भवन का लगभग 60,000 श्रमवीरों द्वारा 23 लाख मानव दिवस से भी अधिक स्रिजित रोजगार से निर्मार कार्यर पूरा किया गया जो अपने आप में खीर्तिमान है भारतियों द्वारा भारतियता के विचार से ओतपोत भारत के संसद भवन के निर्मार काशवारम हमारी लोकतांत्रिक प्रमपराव के सबसे एहम पड़ाओं में से एक है नए भारत के हर नागरिक की आकांग्शाओं और उज्ज्वल भविश्य को समर्पित संसद के नए भवन का निर्मार मौजूदा संसद भवन के प्रांगण में ही किया गया है आने वाले समय में संसद के नए और मौजूदा भवन एक दूसरे के फूरत होंगे इस भवन में प्रवेश के छहदवार हैं जो भारतिय सभ्यता के अनुसार प्रकृती को अपनी कृतग्यता अब्यक्त करते हैं मकर और हंस यानी जल को नमन शारदुल और गर्द यानी नभ को नमस्कार अश्व और गज यानी खल को प्रणाव संसत के नए भवन का नया विराथ लोगसभा कक्ष जो राष्ट्रिय पक्षी मोर सिप्ने रित है इसका आका मौजूदा लोगसभा से लगभग दोगना बड़ा है नया राज्यसभा कक्ष राष्ट्रिय पुष्प कमल सिप्रेजित है जिसका आकार भी मौजूदा राज्यसभा कक्ष से लगभग देड़ गुना बड़ा है ये भवन देश की जनता को समर्बित है इसलिए लोगसभात और राज्यसभा में जनता के स्वागत के लिए विशाल दर्शक पीरगा का निर्मान किया गया है अत्याधुनिक डिजिटल उक्कर दोनों सदनों की सुविधाओं को नया आयाम देते है यहाँ सदन की कारिवाही को विभिन्न भाशाओं में सुना और बढ़ा जा सकता है सदस्यम के लिए बायोमेट्रिक की सुविधा है वोटिंग के परिणाम और सदन की कारिवाही के प्रसारण के लिए विशाल मल्टी मीडिया दिस्प्ले आटोमाटिक क्यामरा कंट्रोल और कमान सेंटर का भी निर्मान किया गया है यह नया स्मार्ट भवन पूरी तरह से पेपरलेस है इस भवन के एक भाद में लोकसभा है दूसरे में राज्यसभा और इस भवन का केंद्र समर्पित है हर भारतिये को जिनके लिए सेंट्रल फॉयर में बना है सम्विधान कक्ष जहां वे भारत में लोकतंतर के अतीत से वर्तमान की यात्रा का अनुभव कर सकते हैं यहीं भारत के सम्विधान के डिजिटल प्रतिरूपी भी रखी गई है इसी सेंट्रल फॉयर में उपर की त्रिकोणिय छट से सूरी की किर्णे ब्रह्मांड का भ्रमन करते हुए पेंडियूलम ख्लॉक पर गिरती है ये किर्णे बर्गत के पेड़ को नहलाती है और सदस्यों के लिए निर्मित कक्ष, पुस्तकाले, भोजन कक्ष में फैल जाती है आत्म निर्भर भारत के प्रतीक इस भवन के निर्मान में भारत के हर भाग ने अपनी भागिदारी निभाई है कहीं महराश्ट्र की सागौन की लकडी सजी है उन्ही से दोनों सदन में अशुक चक्र भी बना है कहीं राजस्थान का शांदार स्टोनवर्ग कहीं उत्तर प्रदेश की कालीन बिची है कहीं द्रिपुरा की बैंबू वुट फ्लोरी वहीं सफेद मार्वल गुजरात से आया है एक भारत, श्रेष्ट भारत की भावना से प्रेरित सभी वर्गों, प्रांतों ने बिलकर बनाया है ये भवन ये भवन इको फ्रेंडली होने के साथ साथ खुकम पुरोधत भी है सत्रा सौ से अधिक दरवाजे खिड़किया है साथे तीन किलोमीटर लंबे बिल्दिंग कॉरिडोर्स है ये भवन विकास और विरासप का अध्भुत संगम है एक तरफ यहां सुरक्षा और सुविधा के लिए स्मार्ट फीचर्ज और स्मार्ट एक्सेस की विवस्था है वही भारत की प्राची कलाओं का अध्भुत एकी करन भी है तो नया भवन आत्मनिर्भर भारत के निर्मान का गवा बनेगा पुराने संसत भवन में देश की आवशक्ताओं की पूर्ति के लिए काम हुआ तो नय भवन में 21 सदी के भारत की आकांछाए पूरी की जाएगी नय भारत के आत्म विश्वास को बढ़ाता विकसित भारत के संकल्प को गती देता ये है हम भारतियों का संसत भवन झाल झाल